Prisha I A S coaching Karol Bagh New Delhi की ओर से आपका स्वागत है। आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसके लिए हम आपके आभारी हैं और आप सही मंच पे हैं, ये मेरा दावा है कि आपको परीक्षा कैसे पास करनी है ये टेक्निक जो हम बताते हैं। हमारे वेबसाइट पे जाइए W W W dot Prisha I A S dot com पे, उस पर हमने जो भी बातें कही है लिखी है उसको आप गौर से देखिए। और हम लोग पिछले क्लास में बात किए थे सामाजिक आर्थिक विकास में प्लानिंग कैसे की जाए कि सामाजिक आर्थिक विकास हो, रोजगार की कैसे बात की जाए जिससे सामाजिक आर्थिक विकास हो, और तीसरा उसमें गतिशीलता मोबिलिटी को कैसे बढ़ाएं जिससे सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। अब आप ध्यान दीजिएगा कि पढ़ाई तो एक चैप्टर है, उसको तो कोई भी पढ़ा सकता है। मैं बार बार आपको घुमा के ले जाता हूँ उस जगह पे जहाँ पे आपको एग्जाम में हाई स्कोर करना है। और हम बीच बीच में आंसर राइटिंग की बात भी करते रहते हैं कि कैसे आंसर लिखना है और कैसे शब्दों का यूज करना है। सामाजिक आर्थिक विकास की बात जब हम करते हैं तो उसमें हम एक शब्द यूज करते हैं, that is समावेशी विकास, inclusive growth. और मैं बार बार ये बोलता हूँ कि आप इस शब्द को रट लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए एकदम जो है चौपाई की तरह। समावेशी विकास, सामाजिक आर्थिक विकास का मतलब समावेशी विकास सबका, टॉप टू बॉटम। समावेशी विकास का मतलब ये नहीं है कि धनों के बीच जो है खाई पैदा, खाई मिटा देना, वो तो रहेगा भाई, वो तो जिसकी जितनी क्षमता है उतना कमाएगा, उतना अपना पैसा अर्जन करेगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है समावेशी विकास का मतलब कि दोनों के बीच के अंतर को, गैप को समाप्त करना, ये इसका मतलब नहीं है। अब इसका मतलब क्या है ये जानने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाएं और वहाँ से ऐप डाउनलोड करके आप कोर्स का एंजॉय करें। तो समावेशी विकास कैसे होगा, ये सारी कहानी पूरा सोशलो पूरा socio political economics, science and technology, सारा विषय का निचोड़ यहाँ है। जैसे कई बार क्वेश्चन आता है ना कि सामाजिक विज्ञानों के अध्ययन में कौन सा विषय सर सबसे फाउंडेशन स्टोन का, सबसे जो है बेसिस का आधारभूत लक्षण, आधारभूत फाउंडेशन का काम करता है। तमाम सोशल साइंसेज है, sociology, geography, history, anthropology, political science, public health. तो ये जो सब्जेक्ट ऐसा है ना इकोनॉमिक्स, इसके साथ हर चीज़ जुड़ी हुई है। क्यों जुड़ी हुई है? उसका सबसे बड़ा रीजन है अर्थ। अर्थ मतलब पृथ्वी वाला अर्थ नहीं, अर्थशास्त्र जिसे कहते हैं, अर्थ मीन्स मुद्रा, पैसा, किसी भी स्वरूप में, इकोनॉमी, फिनांस, जो भी आप शब्द यूज करना चाहें, तो सारे विषयों की पढ़ाई, चाहे सारे G S one two three four की पढ़ाई आई ए एस के एग्जाम में, वो सब कहाँ, उसका पर्पस क्या है आपको सिलेबस डिजाइन करने का और उस तरीके का क्वेश्चन पूछने का। सरकार को, आपको सरकार की अपनी जो नीतियां हैं उसको आपके ऊपर लागू करने की जिम्मेदारी देने का क्या है। सब चीज़ों का कलेक्टर बनने, कमिश्नर बनने, सेक्रेटरी बनना है आपको, आपको नीति बनाना है, नीति का क्रियान्वयन करना है। तो भैया ये सब चीज़ों का निचोड़ क्या है? सामाजिक और आर्थिक विकास। किसका? देश का, आपका। आपका विकास ही तो देश का विकास है, और देश का विकास आपका विकास है, दोनों एक दूसरे से कोरिलेटेड है। तो इसीलिए उसके लिए एक शब्द जो हमने बताया समावेशी विकास, ये बार बार आएगा। तो कोई भी विषय की तैयारी आप करिए, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए कि उसमें जो कंटेंट आप पढ़ेंगे या हम पढ़ाएंगे उसका कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट रिफ्लेक्शन अर्थ के रूप में अर्थशास्त्र में होगा। जितना मिसाइल छोड़ना है छोड़ लीजिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, जितने development, R and D, research and development, नई टेक्नोलॉजी आयात निर्यात जो करना है करिए, जो भूगोल पढ़ना है पढ़ाना है, उसके जो डिजास्टर्स आने हैं उसका पूर्वानुमान लगाने के लिए जो भी टेक्नोलॉजी डेवलप कर लीजिए। इतिहास को जानने समझने के पीछे जो तर्क है क्या है? सामाजिक आर्थिक विकास। अनावश्यक आप खुदाई नहीं ना करेंगे, आपको जानने के लिए करेंगे कि पहले के लोग क्या करते थे, कैसे काम करते थे, और वो जान के आपकी नॉलेज जो है वर्तमान में उपयोग में कैसे लाएंगे। ये कहने का मेरा मतलब ये है चैप्टर को शुरू करने से पहले कि आपको ये चीज़ क्लियर होना चाहिए कि सामाजिक आर्थिक विकास देश और व्यक्ति के के लिए ही सारे विषयों का जमावड़ा है। तो इसलिए इसको आप सिर्फ एलूफ रह के, सेपरेट रह के अर्थशास्त्र मत समझिएगा। जी एस थ्री का जो सब्जेक्ट है, आप मज़े की बात देखिए कि उसमें खाली अर्थशास्त्र नहीं दिया है। अब आप सोचेंगे साहब ये इसमें अर्थशास्त्र के अलावा क्या क्या दे दिया है, ये अनाप शनाप। अनाप शनाप नहीं है, वो रणनीति के तहत सरकार ने दिया है। क्या दिया है जी एस थ्री में? अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक्स, उसी के साथ लिंक कर दिया है, सॉरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी। अब देखिए उसी के साथ लिंक कर दिया है एनवायरनमेंट, उसी के साथ इकोलॉजी, उसी के साथ एनिमल हस्बेंड्री, उसी के साथ डिजास्टर मैनेजमेंट, इतने सारे सब्जेक्ट को मर्ज करके जी एस थ्री नाम दिया। क्यों दिया? सरकार मूर्ख नहीं है, जानबूझ के दिया कि इकोनॉमिक्स को अकेले नहीं पढ़ सकते आप, वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से लिंक है। कैसे लिंक है? तो पूछेगा कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के कारण भारत के किसानों की दशा कैसे सुधरी है। अब आ गया क्वेश्चन। तो आपको मालूम है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के चक्कर में E NAM electronic national agriculture market बना है, पोर्टल प्लेटफॉर्म आप उस पर मोबाइल पे देखते हैं। तमाम तरीके के आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, कृत्रिम गर्भाधान साइंस एंड टेक्नोलॉजी के थ्रू डेवलप करके गांव देहात के किसानों की आय को दोगुना करने के लिए उनको पशुओं को आर्टिफिशियल गर्भाधान की बात है, जिससे उसको जो है यील्ड अच्छा मिले। कितनी छोटी सी बात है, लेकिन वो कौन डेवलप किया? साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने डेवलप किया ना। उसके अलावा खेती के जो विभिन्न वैज्ञानिक तरीके, मछुआरों को समुद्र में न जाने के लिए, चक्रवात आने की संभावना को बताने के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने ऊपर सैटेलाइट भेजा है ना। तो कहने का मतलब यह है कि ये सारी चीज़ें लिंक्ड है। इकोनॉमिक्स बिना साइंस एंड टेक्नोलॉजी के इम्प्रूव नहीं कर पाएगी। कितना रेनफॉल होगा, कितना भूकंप आएगा, ये सब पूर्वानुमान कौन बताता है? वही बताता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। एनवायरनमेंट, आप ऐसा अर्थशास्त्र की बात मत करिए जिससे एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी की की जो है चुनौतियां पैदा हो जाए। एनवायरनमेंट को कैसे प्रोटेक्ट रखना है साइंस एंड टेक्नोलॉजी बताता है, और एनवायरनमेंट को सुरक्षित रखते हुए किसान क्या करे या आप क्या करेंगे गैर कृषि क्षेत्र में भी, इकोलॉजी, एनिमल हस्बेंड्री सब एक दूसरे से लिंक है। तो कृपा करके जो मैं बता रहा हूँ कि आप किसी सब्जेक्ट को एलूफ होकर मत पढ़िएगा, इसका लिंक वहाँ है और उसका लिंक यहाँ इंटरकनेक्टेड है, और जो भी सब्जेक्ट है मोटा मोटी वो सबके डॉट्स जो है एक दूसरे से जुड़ रहे हैं। ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ और फिर दोबारा इसलिए रिपीट करता हूँ ताकि आप लोगों को फ्रेश फील हो। जो भी सब्जेक्ट आपको हम पढ़ाते हैं वो सबको पहले एक दूसरे से कनेक्ट कर देते हैं, सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, बिल्कुल मकड़ी का जाल समझ लीजिए ये। तो कृपा करके आप निरपेक्ष रूप में, स्वतंत्र रूप में स्टडी मत करिएगा, ये मैं बता रहा हूँ, जैसा हम बताते हैं उसको उसके साथ कोरिलेट करके पढ़िएगा। अभी हम आगे चल रहे हैं तो उसको एग्जाम्पल के तौर पर और बताएंगे। तो ये जो है ज़रूरी है।
तो हम लोग आते हैं सीधे सीधे रोजगार, जो सामाजिक आर्थिक विकास के आयाम के रूप में, उसके स्वरूप के रूप में दिखाई पड़ता है। तो रोजगार का क्या मतलब है? एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट मीन्स कि प्रतिपूर्ति के आधार पर काम करने की एक अवस्था। प्रतिपूर्ति मतलब आपने कोई काम किया तो उसके बदले में आपको पारिश्रमिक मिली, that is प्रतिपूर्ति, ठीक है ना। कंपनसेशन नहीं है ये, वो क्षतिपूर्ति है। ये कहीं गलती से आप एक मत समझ जाइएगा, क्षतिपूर्ति is compensation, क्षतिपूर्ति। और मैं मैं जब पढ़ाता हूँ तो आपको मैं मैक्सिमम कोशिश ये करता हूँ कि आप शब्दों का मतलब समझ लीजिए। अगर आपने शब्दों का मतलब ही नहीं समझा तो क्वेश्चन ज़िंदगी में हल नहीं हो पाएगा, पढ़ के जानते हुए भी। जैसे समावेशी विकास और वित्तीय समावेश बता रहे थे। तो प्रतिपूर्ति का मतलब क्या हुआ? रिम्बर्समेंट, इंग्लिश में बोलते हैं उसको रिम्बर्स करना, मतलब आपने जितना खर्च किया उसको उतना ही मिल जाना। आपने दस रुपये का कोई सामान खरीदा है सरकार के या अपने घर के लिए या किसी के लिए, आपको बोला कि एक किलो सेब खरीद लाओ, तो आपने अपने पैसे से साठ रुपया दो सौ रुपये का ले आए, तो हम दो सौ रुपया आपको वापस दे दिए, that is प्रतिपूर्ति, रिम्बर्स कर दिया आपने। और दूसरा है क्षतिपूर्ति। अगर आप शब्दों का मीनिंग को हल्के में लेंगे या नहीं जानेंगे तो भाई आपका पास होना तो बहुत मुश्किल है। और यही चीज़ मिसिंग रहती है मैक्सिमम जगहों पे, कोई ध्यान ही नहीं देता। छोटी छोटी चीज़, छोटी नहीं है बहुत बड़ी चीज़ है, कहने में देखने में छोटी लग रही है। उदाहरण हमने आपको दे दिया पहले ही, वित्तीय समावेश। तो प्रतिपूर्ति हो गया रिम्बर्समेंट, मतलब जैसा आपसे हमने कोई सामान मंगाया और आपको उतना पैसा दे दिया, प्रतिपूर्ति हो गई, भाई नमस्कार। सामान वाले से सामान खरीदा चार रुपये का, चार रुपया उसको दे दिया, नमस्कार हो गया। पर क्षतिपूर्ति क्या है? कंपनसेशन। कंपनसेशन कंपनसेशन का क्या मतलब है कि आपको किसी प्रकार की क्षति हुई हमारी वजह से या जिसकी वजह से, गाड़ी चलाते हुए आपने किसी का स्कूटर को ठोक दिया तो आपकी गलती से ठुका, तो उसने कहा पाँच सौ रुपये लगेगा, आप किसी ने कहा आठ सौ रुपये लगेगा, मैकेनिक ने कहा कि नहीं नहीं यार तीन सौ रुपये में मैं बना दूंगा, तो तीन सौ रुपया जो आपने उसको दिया वो क्या हो गई, क्योंकि उसका क्षति हुआ तो उसकी आपने पूर्ति कर दी, और क्षति को पूर्ति करना क्षतिपूर्ति। और तो ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा यूज होता है सोशल सोशियो इकोनॉमिक में और कई जगह। एक इसी से रिलेटेड एक शब्द आता है ये कंपनसेशन है ना, और ये मैं व्यवहारिक अनुभव बता रहा हूँ, कंपनसेशन है। तो कंपनसेशन का मतलब हमने बताया क्षतिपूर्ति क्या है। इसी से एक टर्म है कंपेसनेट, कंपेसनेट, इसका hindi होता है अनुकंपा। अनुकंपा, इसका मतलब अनुकंपा मतलब दया, मर्सी, है ना, मर्सी, दया, विजडम, काइंडनेस, अनुकंपा। जैसे किसी के घर में कोई सरकारी नौकरी में रहते हुए मर गया तो सरकार उसके बच्चों को या उसके बीवी को या हस्बैंड को नौकरी दे देती है अनुकंपा के आधार पे, है ना, दया दिखा के, ओहो बहुत बड़ा ट्रेजेडी हो गया, चलो भाई इनके पत्नी को नौकरी दे दो। तो इन सब तरीकों को पढ़ने के लिए डिटेल में आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को लिंक पे जाइए और वहाँ से ऐप डाउनलोड करिए और फिर आगे की डिटेल वहाँ आपको मिल जाएगी। तो ऐसे कोई नहीं पढ़ाता। अनुकंपा, दया, मर्सी, और ये इसका रिलीवेंस क्या है ये मैं बताता हूँ। इस पे एक आदमी की नौकरी भी चली गई है, उसने क्या लिख दिया, कंपेसनेट को कंपेंसनेट, कंपनसेशन होता है ना, तो कंपेंसनेट लिख दिया, तो ये हो गया क्षतिपूर्ति। और नौकरी मिलनी थी अनुकंपा पे, तो कोर्ट में वो हार गया। तो शब्दों का ये जाल है और ये जाल को समझना जरूरी है, नहीं तो आप मकड़ी की तरह, स्पाइडर की तरह फंस जाइएगा और फिर उड़ नहीं पाइएगा एक बार फंस गए तो। कंपेसनेट, not compensate. तो प्रतिपूर्ति के आधार पे कैसे जो है काम करने का एक स्टेट ऑफ अपॉर्चुनिटी है, अवसरों की एक अवस्था है जहाँ पे आपको प्रतिपूर्ति के आधार पे, यानी आपको पारिश्रमिक जितना आपका बनता है उसको देने के आधार पे आपको काम देना, that is रोजगार। क्लियर है? अब इसी एम्प्लॉयमेंट को देखिए क्या करेगा, क्वेश्चन कैसे पूछेगा वो मैं बताता हूँ। पूछेगा कि the state of having a paid job in India is a big problem. अब देखिए ये नहीं कहेगा कि रोजगार रोजगार प्राप्त होने वाले या रोजगार करने वाले लोगों के लिए जो है, ये रोजगार करने वाले लोगों के लिए उनका पारिश्रमिक देना एक चुनौती है। आप समझ गए इसी चीज़ को, ऐसे लिख देगा तो, लेकिन ऐसे नहीं लिखता है वो, वो आपको घुमाने के लिए लिखता है कि प्रतिपूर्ति के आधार पर काम करने की अवस्था जन्य परिस्थितियों में परिस्थितियों में पारिश्रमिक मिलना चुनौतीपूर्ण है या कितना न्याय संगत है या कितना युक्तियुक्त है, ऐसे पूछेगा। तो अब आप घूम जाइएगा कि यार ये पूछ क्या रहा है कि प्रति state of having a paid job is a great challenges in India. Clear हो रहा है? तो ऐसे घुमा देगा तो आप घूम जाइएगा, और सीधा सीधा कह देगा कि रोजगार वाला, रोजगार करने वालों के लिए युक्तियुक्त किस तरीके की जो है चुनौतियाँ है या किस तरीके के वो है स्वरूप है। तो इसीलिए शब्दों को जानना जरूरी है। रोजगार का मतलब the state of having paid job, और इसमें समस्या है, पेड जॉब कह तो रहा है या प्रतिपूर्ति कह तो रहा है, लेकिन आप बताइए कि क्या देश में the state of having a paid job चुनौतीपूर्ण है, और है तो कैसे है? ये क्वेश्चन है। ये पक्का बनता है क्वेश्चन, आया हुआ है क्वेश्चन किसी साल हमने देखा था। तो चुनौती कैसे है इसका, इसका देखने में छोटन लगे घाव करे गंभीर, एक लाइन का है, एक लाइन भी नहीं आधा लाइन का है, तो कैसे ये चुनौतीपूर्ण चुनौती पैदा करता है? क्योंकि जब भी इस टाइप का सवाल आए तो आप अपना दिमाग गांव में ले जाइए, ग्रामीण पृष्ठभूमि में, आपको आंसर खट से मिल जाएगा। वहाँ क्या आज भी दास प्रथा खत्म हो गई अठारह सौ अड़तालीस में, स्लेवरी सिस्टम। आज भी आज भी संगठित क्षेत्र में तो फिर भी ठीक है, असंगठित क्षेत्र से प्राइवेट सेक्टर में आज भी मिनिमम वेज एक्ट जो है लागू नहीं है। अगर पारिश्रमिक और अनस्किल्ड वर्कर को मिलना चाहिए छः सौ रुपया तो छः सौ नहीं मिलता उसे, अंडर पेड हो जाता है। और इसका प्रमाण आप ये लिखिए कि आज भी श्रम संगठनों को ये नारा लगाना पड़ता है कि दिन भर में करेंगे काम और काम करेंगे पूरे दाम। ये भारतीय मजदूर संघ जो इंडिया का सबसे नंबर वन ट्रेड यूनियन है उसका स्लोगन है ये, और ये जल्दी कोई बताता नहीं है।
और ये बीजेपी से एसोसिएटेड संगठन है, अनु अनुषंगिक संगठन, जैसे विद्यार्थी परिषद है, किसानों के क्षेत्र में है, तो ट्रेड यूनियन के क्षेत्र में ये है भारतीय मजदूर संघ। तो अब आप देखिए कि क्या जो मैं कह रहा हूँ वो न्यायोचित नहीं है। आप जो लिख रहे हैं कि प्रतिपूर्ति के आधार पर काम करने की अवस्था में प्रतिपूर्ति जो है पूरे ढंग से होती नहीं है, क्योंकि आज भी श्रम संगठनों को ये आवाज़ लगानी पड़ती है कि काम के लेंगे पूरे दाम। अरे भाई ये कहने की चीज़ है, ये तो स्वतः मिलना चाहिए ना, आपको मांगने की क्या जरूरत है। विषय की गंभीरता पे आइए, समझिए। और यही थ्री सिक्सटी डिग्री डेवलपमेंट है माइंड का आपका, जिससे आप खुद हमारी तरह सोचेंगे और हमारी तरह समझेंगे और एग्जाम में अपना रिप्रोड्यूस करेंगे। और आगे जाने के लिए फिर वही डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को आप क्लिक करिए और चले जाइए, वहाँ डिटेल मिल जाएगा। तो कहने का मतलब ये है मनीष शर्मा जी कि भाई ये तो आपका हक है ना, और इस हक को पाने के लिए आपको नारा बनाना पड़ रहा है। उससे पहले के वामपंथी ट्रेड यूनियनों ने ये नारा बनाया था कि चाहे जो मजबूरी हो हमारी मांगे पूरी हो। ये इंटरव्यू में पूछा था हमसे, इसलिए मैं ये बता रहा हूँ कि ये सब चीज़ें पूछी जाती है जो आपको कोई किताब वाला नहीं बताता। और आप लिखिए कि आज भी काम के लेंगे पूरे दाम का नारा लगाना पड़ता है, तो क्या उस श्रमिक को जितना उसका प्रतिपूर्ति बनता है, क्षतिपूर्ति नहीं प्रतिपूर्ति मिलता है? नहीं मिलता है। कैसे नहीं मिलता? मिनिमम वेज एक्ट का पालन नहीं होता। सरकारी क्षेत्र में होता है ये, मैं सारी बात गैर सरकारी असंगठित क्षेत्र में बता रहा हूँ, प्राइमरी हो चाहे सेकेंडरी हो। प्राइवेट में किसी फैक्ट्री में आप नौकरी करने जाइए तो मिनिमम वेज भी नहीं देता वो। गांव में जाइए वहाँ मिनिमम वेज नहीं देगा। मिनिमम वेज एक्ट है, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, हर स्टेट का अलग अलग होता है, उसमें अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड और स्किल्ड तीनों कैटेगरी के दर दिए होते हैं, टाइम टाइम पे वो रिवाइज होता है। ये मिनिमम वेज एक्ट में सी एल शाह के घर का कंसेप्ट नहीं है, ये एक्ट है। तो रोजगार पाने के बावजूद एक तो रोजगार की चैलेंजेज है, अगर आपने पा भी लिया तो दूसरा चैलेंजेज मिनिमम वेज नहीं मिलता। दूसरा कि कार्य के घंटे डिसाइड नहीं रहता, ठीक है। अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये महीने पे काम कर रहे हैं तो भैया आपको छुट्टी हफ्ते में एक दिन मिलना चाहिए, ये भी रूल है। लगातार किसी व्यक्ति को, कर्मचारी को दस दिन से ज़्यादा काम नहीं कराया जा सकता। अगर आपने सातवें दिन ब्रेक नहीं दिया तो ये लिखा हुआ है कि आपको दसवें दिन के बाद ग्यारहवें दिन ब्रेक देना पड़ेगा, कानून है।
तो कार्य के घंटे नहीं निर्धारित है, मिनिमम वेज एक्ट नहीं मिल, मिलता है। आगे उसकी जो डिग्निटी है मजदूर की, उसकी गरिमा, मजदूर की डिग्निटी को को मेंटेन नहीं किया जाता, उसको जो है वस्तु की तरह ट्रीट किया जाता है। ग्रामीण समाज में तो ये बहुत ही ज़्यादा है। और उसके साथ जो गरिमा पूर्ण व्यवहार नहीं किया जाना, वो भी जो है एक समस्या है। और किस रूप में है? कार्य के घंटे हो गया, गरिमापूर्ण हो गया। तीसरा कि मुद्रा के बजाय बार्टर सिस्टम से उसको मजदूरी देना, उसकी इच्छा नहीं है। गांव देहात में आज भी लोग कहते हैं कि कुछ नहीं, पाँच किलो धान ले लीजिए, हो गया। वो कहेगा पैसा दीजिए, आप कहेंगे नहीं पाँच किलो, वो कहेगा अच्छा सात किलो धान दे दीजिए, मार्केट में रेट है। तो ये सब समस्याएं हैं state of having a paid job में अंतर्निहित समस्याएं इस प्रकार से शामिल है। अब अगर आपने ये सब की प्रतिपूर्ति नहीं किया तो बताइए वो रोजगार करने वाला आदमी क्या रोजगार करने की जो उसकी उसका जो अवसर था आपने उसको प्रतिपूर्ति किया? नहीं किया। इसीलिए रोजगार की परिभाषा में लिखा हुआ है कि the state of having a paid job, प्रतिपूर्ति के आधार पर काम करना। तो रोजगार या state of having paid job is है is a problematic, is a complicated phenomena कि जहाँ पे इसके साथ, इस कंसेप्ट के साथ युक्तियुक्त व्यवहार नहीं हो रहा है। तो पहले रोजगार पाने की समस्या थी, रोजगार मिल गया तो ये ये सब समस्या है। आगे चलिए, इसी पे क्वेश्चन बनेगा कि भारत में रोजगार के क्या क्या समस्याएं हैं और वो उनको जो है लागू करने में क्या क्या बाधाएं आती है, और श्रमिक वर्ग का पूंजीपति वर्ग से किस प्रकार का संबंध है या किस प्रकार का जो है अंतर्निर्भरता है। तो अंतर्निर्भरता अगर पूछता है interdependence between the employer and employee, तो आप सीधा सीधा लिखेंगे कि चूंकि श्रम, लेबर, आप पढ़ा रहे हैं ये मेरा श्रम है, आप खेती कर रहे हैं वो आपका श्रम है, आप कंप्यूटर चला रहे हैं वो श्रम है, तो जो भी श्रम कर रहे हैं आप, उस श्रम को आप युक्ति युक्त नहीं कर पा रहे। जैसा हमने अपना कंट्रीब्यूशन दिया तो दूसरे भी उसको उसी रेशियो में, उसी अनुपात में कंपनसेट रिम्बर्स नहीं कर पा रहे। तो इसको आगे बढ़ाते हैं। तो प्रतिपूर्ति के आधार पर काम करने की अवस्था में रोजगार का जो स्टेटस है, स्टेट ऑफ वर्किंग है, स्टेट ऑफ माइंड है, उसमें क्या समस्याएं और कैसे हिडन समस्याएं हैं वो आपको बताया। दूसरा कि रोजगार की स्थिति, state of challenges emerged in employment, ये क्वेश्चन आया हुआ है। कोविड चूंकि चला दो दो साल करीब देश में, तो ये क्वेश्चंस बना था कि आफ्टर कोविड नाइन्टीन क्या क्या चैलेंजेस पैदा हो गए हैं। ये आपको कन्फाइन किया है इस पे, कोविड के बाद किस प्रकार की चुनौतियां रोजगार में पैदा हुई हैं। तो बहुत जनरल बात है, लेकिन इसको लिखेंगे कैसे ये ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि आफ्टर नाइन कोविड नाइन्टीन या पिछले दो वर्षों में या पिछले आपदा के समय या पिछले प्रतिकूल परिस्थितियों में, नाम कुछ भी देगा पर्पस एक ही है, तो पिछले दो तीन साल की प्रतिकूल परिस्थितियों में रोजगार के क्षेत्र में किस प्रकार की चुनौतियां पैदा हुई हैं, पहला। दूसरा कह सकता है कि पिछले दो वर्षों में या कोविड में जो रोजगार के क्षेत्र में चुनौतियां पैदा हुई हैं उसमें कोई अपॉर्चुनिटी रिफ्लेक्ट होती है क्या। अब देखिए, तो चुनौतियों में अपॉर्चुनिटी, अवसर, चुनौतियों में अपॉर्चुनिटी, अवसरवादिता। तो कोविड नाइन्टीन के बाद रोजगार के क्षेत्र में जो चुनौतियां पैदा हुई कोविड की वजह से, उसमें कोई अपॉर्चुनिटी है क्या, छिपी हुई कुछ अपॉर्चुनिटी है क्या, ये क्वेश्चन बन गया। और इस क्वेश्चन का जवाब सुनने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाएं।